Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों मैं Kamalesh vishwakarma. दोस्तों आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों आपका यूपी ITI एडमिशन 2019 का स्टार्ट हो गया है। आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका कितने नंबर पर मिलेगा सरकारी कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज, और कितने नंबर तक हो जाएगा आपका एडमिशन, और एडमिशन फ़ीस कितना लगेगा ITI में, और ITI में total seat कितना है। तो दोस्तों मैं पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। आप लोग मेरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको मालूम हो जाए कि आपका कितने नंबर तक आपका एडमिशन होगा, आपका कितना फीस है, आपका total seat कितना है। तो दोस्तों मैं हर रोज़ अपने चैनल पर ऐसा ही वीडियो और ITI संबंधित न्यूज़ अपने चैनल पर देता रहता हूं। तो दोस्तों मेरा वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को Subscribe कर लें और साथ ही बगल में दिए गए bell आइकन को भी प्रेस कर दें। और दोस्तों आप लोग bell आइकन प्रेस करते समय आप लोग ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे। तो दोस्तों आइए हम लोग जानते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं कि आपका total number of government ITI, आपका दोस्तों गवर्नमेंट ITI आपका है 300 और दोस्तों आपका प्राइवेट ITI है 2939 आपका प्राइवेट ITI है। और आपका स्पेसिफिक ITI for women, आपका दोस्तों महिलाओं के लिए कितना ITI है, तो आपका महिलाओं के लिए आपका 12 ITI है। और दोस्तों आपका total seat available for admission in government ITI, आपका दोस्तों गवर्नमेंट ITI में आपका कितना सीट है टोटल, तो आपका सीट है 1,23,268। और दोस्तों आपका total seat available for admission in private ITI, आपका प्राइवेट ITI में कितना सीट है, तो आपका सीट है 3,64,000 आपका प्राइवेट ITI में सीट है। और दोस्तों टोटल ट्रेड्स फॉर एडमिशन, आपका दोस्तों सब ITI में आपका टोटल ट्रेड्स कितना है, तो आपका ट्रेड्स है 67 यानी 67 आपका ट्रेड है। और फ्रेंड्स मैं आप लोग को बता दूं कि आपका एडमिशन दोस्तों यह जो हो रहा है आपके हाई स्कूल के परसेंटेज के आधार पर आपका एडमिशन होने वाला है। आपका यह जो एडमिशन होगा मेरिट के आधार पर आपका एडमिशन होगा। तो दोस्तों अगर आपका हाई स्कूल में आपका 80 परसेंटेज है, ठीक है दोस्तों, अगर 80 परसेंटेज और 80 परसेंटेज प्लस है तो आपको गवर्नमेंट ITI मिल जाएगा। और बात करें प्राइवेट ITI का, तो अगर आपका 70 और 75 परसेंटेज है तो आपको प्राइवेट ITI मिल जाएगा। और दोस्तों बात करें आपका फीमेल के लिए, तो दोस्तों आपका फीमेल के लिए रहेगा 70 यानी 70 परसेंटेज आपका महिलाओं के लिए रहेगा। अगर आपका 70 परसेंटेज है तो आपको गवर्नमेंट ITI मिल जाएगा। और बात करें आपका प्राइवेट का, तो प्राइवेट में आपको 60 यानी सिक्सटी। ठीक दोस्तों, आपका साठ प्लस है या साठ माइनस है तो आपको प्राइवेट ITI मिल जाएगा। और दोस्तों बात करें आपका गवर्नमेंट ITI में आपका टोटल फीस कितना लगता है और प्राइवेट ITI में आपका टोटल फीस कितना लगता है, तो दोस्तों आपका गवर्नमेंट ITI में आपका फीस लगेगा दो हज़ार यानी टू थाउजेंड रुपीज़ आपका दोस्तों लगेगा और प्राइवेट ITI में आपका अट्ठारह हज़ार रुपये लगेगा। इससे अधिक भी लग सकता है दोस्तों, कोई कंफर्म नहीं है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि मेरा ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों इसे एक लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। और दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बगल में दिए गए bell आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि दोस्तों हमारे अगले वीडियो का सूचना आप तक सबसे पहले और बहुत जल्द मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।